नमस्कार प्यारे साथियों, मैं आपका साथी मनदीप कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 reader publication. तो साथियों, आज की वीडियो में बात करेंगे MPHW court case को लेकर। देखिए साथियों, MPHW की भर्ती आई थी 2015 के अंदर, एडवर्टाइजमेंट नंबर एक 2015 कैटेगरी नंबर सात के अंतर्गत MPHW की 1024 या फिर 1025 के आसपास वैकेंसी आई थी, जो भर्ती अभी पूर्ण भी हो चुकी है। काफ़ी लंबे समय तक वो भर्ती विवादों में घिरी रही, कभी कोर्ट केस, कभी एसबीसी की सीटें, अब जाकर वो भर्ती पूरी हुई। लेकिन अभी भी जो इस भर्ती पर कोर्ट केस चल रहा है और जो कोर्ट केस वाले कुछ कैंडिडेट हैं, याचिकाकर्ता हैं, उनकी काफ़ी दिनों से या दो तीन दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर इसके ऊपर आप एक वीडियो बनाइए। उन्होंने सारा मैटर मेरे को भेजा, पूरी खबर क्या इस वीडियो में डिटेल से जानेंगे। अगर आप भी MPHW की पिछली भर्ती से जुड़े हुए थे या आगे इस भर्ती के लिए एग्जाम देना चाहते हैं तो आप ये जो है न्यूज़ को या इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इसमें आपके लिए भी भविष्य के लिए कुछ ना कुछ हो सकता है। और जो भाई पहली बार चैनल पर आए, रेगुलर और लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं कैंडिडेट की एप्लीकेशन आपको दिखा देता हूँ जो उन्होंने माननीय अनिल विज, जो गृह मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री हरियाणा सरकार, उनको दी है। सेवा में माननीय अनिल विज जी, गृह मंत्री एवं स्वास्थ्य मंत्री हरियाणा सरकार। विषय है MPHW मेल विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार पंद्रह कैटेगरी नंबर सात की भर्ती को पूरा करने के संबंध में श्रीमान जी सविनय निवेदन इस प्रकार है कि हम सभी MPHW वर्कर इस भर्ती परीक्षा में पास आउट हैं। माननीय हाईकोर्ट चंडीगढ़ या पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट चंडीगढ़ द्वारा सी डब्ल्यू पी नंबर ग्यारह हज़ार नौ सौ अठानवे, बीस हज़ार सात सौ बहत्तर, बारह हज़ार दो सौ छिहत्तर, अठारह हज़ार पाँच सौ चौबीस, तेरह हज़ार पाँच सौ उनतालीस रिट के द्वारा हमारा इंटरव्यू लिया गया। इसके बावजूद भी हमें भर्ती से बाहर कर दिया गया। फाइनल रिजल्ट आने के बाद भी हमें बाहर कर दिया गया। इन रिट पिटीशन की सुनवाई माननीय हाईकोर्ट में विचाराधीन है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से कोई भी जवाबदेही नहीं है। हम पिछले तीन साल से लगातार धक्के खा रहे हैं और धक्के खा खा कर थक चुके हैं। हम सभी प्रार्थीगण हरियाणा राज्य के स्थायी निवासी हैं और हमारा डिप्लोमा दूसरे राज्य से था। हम सभी बच्चे मेरिट में प्रवेश कर रहे हैं और चयन दूसरे बच्चों का किया गया। माननीय हाईकोर्ट से भी जो है इसको लेकर आदेश आ चुके हैं। इसके अलावा भी उन्होंने और चीज़ें भी माननीय जो हमारे गृह मंत्री उनको दी है और कर्मचारी चयन आयोग कोर्ट के नोटिस की पालना नहीं कर रहा। आपसे विनम्र प्रार्थना है कि हम सभी गरीब परिवार के बच्चों को भी ज्वाइनिंग देने की कृपा करें, आपकी अति कृपा होगी। दोस्तों, ये कोर्ट केसेस भी हैं, कुछ एप्लीकेशन, ये कोर्ट केस नंबर आप दे सकते हैं सी डब्ल्यू पी ग्यारह चार सौ चौहत्तर। और दूसरा यहाँ पर जो रिजल्ट आया था उसमें भी इन्हें रिट पिटीशन का जिक्र एच एस एस सी के द्वारा किया गया था। सी डब्ल्यू पी अठारह पाँच सौ चौबीस भी है। इसके अलावा सी डब्ल्यू पी बीस सात सौ बहत्तर, अठारह पाँच सौ चौबीस। तो ये आपकी कट ऑफ रही है MPHW की जनरल की एक सौ बारह पे, बी सी ए की चौरानवे, बी सी बी की निन्यानवे, एससी की पचासी, ईबीपीजी की उनचास कट ऑफ रही है, एक्स सर्विसमैन जनरल की बयालीस, ये आपकी कट ऑफ रही है एचएसएससी के द्वारा। तो इसमें मैटर ये है कि भी इन कैंडिडेट ने क्या है अदर स्टेट से डिप्लोमा किया हुआ था, जबकि एचएसएससी और हरियाणा सरकार का ये कहना है कि भी अदर स्टेट वाले अलाउड नहीं है। अब मामला कोर्ट में विचाराधीन है, देखते हैं क्या होता है। बाकी कैंडिडेट कह रहे हैं कि हमें ज्वाइनिंग जरूर चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।